नमस्कार दोस्तों, आज 18 September है और आज के द हिंदू में क्या और क्यों पढ़ें इसे लेके हम फिर से हाजिर हैं। आज जो सबसे पहली न्यूज़ पढ़नी है वो है पेज नंबर फोर पे, ठीक है। पेज नंबर फोर में जो न्यूज़ है ये है why Mamata's foreign visit may not be enough, तो ये बहुत नहीं है, attract investment create jobs in West Bengal, है ना। वेस्ट बंगाल में सिर्फ अट्रैक्ट करने के लिए या जॉब क्रिएट करने के लिए सिर्फ ममता का जाना बहुत नहीं है, ये कहा गया है। इसका मतलब है कि आप जब विजिट करते हैं किसी देश में, किसी विदेशी दौरे में जाते हैं, आप वहाँ से चाहते हैं कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट आए, तो आपको क्या-क्या चीज़ें देनी पड़ती हैं? आपको उन कंपनियों को सुविधाएँ देनी पड़ती हैं। लोकल में जो दबाव समूह है या राजनेता है या पुलिस है या प्रशासन है या गुंडे हैं, उनसे सुरक्षा देनी पड़ती है। और बंगाल में सीपीआई या जो कम्युनिस्ट पार्टियाँ हैं या इस प्रकार के जो वाम दल रहे हैं, इनके कारण लेबर लॉज इतने कड़े हैं कि वहाँ पे कोई भी कंपनी काम करना पसंद नहीं करेगी। वहाँ पे इतने कानून मान्य होते हैं कि कोई भी कंपनी काम नहीं करेगी। इवन आपने याद होगा आपको कि सिंगूर एक जगह थी जहाँ पे टाटा की नैनो फैक्ट्री लगनी थी, उसे लास्टली गुजरात ले जाना पड़ा। जितने भी इंडस्ट्रियलिस्ट थे बंगाल में, बंगाल बहुत सब मतलब मजबूत माना जाता था औद्योगिक क्षेत्र में, और जब से ये वामपंथी सरकार आई और इतनी सारी चीज़ें हुई कि वहाँ से लगभग सारे उद्योग धंधे जो थे वो बंद हो गए और वो सब सारे समेट समेट के या तो झारखंड या उड़ीसा या फिर साउथ में चले गए या फिर गुजरात, इन क्षेत्रों में, महाराष्ट्र, इन क्षेत्रों में चले गए। तो यहीं पे एक वो कहा गया कि एक जो सिर्फ आप बंगाल मतलब विदेश विजिट करते हैं तो इसका इससे कुछ नहीं होने वाला, आपको वो माहौल भी देना पड़ेगा और आगे चीज़ें भी करनी पड़ेगी, तो आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। कहाँ पे गई थी, क्या गई थी, उससे हमको बहुत ज़्यादा मतलब नहीं है। पेज नंबर सिक्स पे चलते हैं। पेज नंबर सिक्स पे है India is at a pivotal moment health care journey, है ना। अभी जो मामला है कि हम in the last few year India is steadily become a strong voice of various critical issue, है ना। बहुत सारे इशूज़ हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं और एक नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ है और मेडिकल क्षेत्र में या स्वास्थ्य क्षेत्र में हम जो तरक्की कर पा रहे हैं या तरक्की करने की बात है, उसी पे एक चर्चा की गई है। और इसमें, इस क्षेत्र में एआई जो है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस किस प्रकार से सहायक होगा, इसी के बात, बारे में बात की गई है, तो आप इसे पढ़ सकते हैं।
इसके बाद पेज नंबर सेवन में पढ़ना है। पेज नंबर सेवन में क्या है कि assessing outcome of G twenty summit. G twenty summit जो अभी हुआ है, असेसिंग आउटकम ऑफ, तो उससे क्या निकल के आया है, है ना। तो हम अध्यक्ष थे और भारत अध्यक्ष है अभी, मतलब 2023 तो है ही, और इससे जो चीज़ें निकल के आई हैं उसके बारे में क्या है, तो एक थोड़ा समरी एक तरीके से ले लीजिए, तो यहाँ से आपको पढ़ने में समरी मिल जाएगी। इसके बाद पेज नंबर सेवन पे ही है एक्सपोर्ट बैन। हमने कुछ निर्यात बैन किए हैं, प्रतिबंध लगाए हैं, और स्टॉकिंग, स्टॉकिंग लिमिट, मतलब उस जो स्टॉक कर सकते हैं या जो भंडारण कर सकते हैं उसकी भी लिमिट लगाई है। तो क्या ये वर्किंग है, ये, ये क्या ये काम करती हैं, इसी पे ये एक डेटा दिया गया है, कुछ डेटा है तो इसको आप देख लीजिएगा, है ना। जैसे अभी गेहूं पे लगाया गया है तो वीट कमेंस था और ये धीरे धीरे जो प्राइस है उसका ठीक ठाक नीचे हुआ है। तो इस प्रकार से बहुत सारी चीज़ें हैं कि हाँ ये काम करते हैं। और जाहिर सी बात है कि यदि बैन लगाया जाता है, जैसे गैर बासमती में लगाया गया था, राइस में लगाया, हाँ, वीट में लगाया गया, तो इस प्रकार से ये काम करता है। और इसी पे थोड़ी आंकड़े दिए गए हैं तो इसको आप देख लीजिएगा। इसके बाद पेज नंबर एट पे है, पेज नंबर एट पे है ये, नाइन पे sorry. Why is the government pushing for regulatory mechanism for OTT services? OTT services के लिए किस प्रकार एक जो मैकेनिज्म बनाया जा रहा है, जो रेगुलेटरी मैकेनिज्म है, मतलब उनके नियंत्रण के लिए जो एक मशीनरी बनाई जा रही है, वो क्यों, आखिर क्या कारण है, इसी पे एक चर्चा की गई है। ठीक है, तो ये आपको देखना है कि एक तो ओटीटी जो प्लेटफॉर्म्स हैं या वेब सीरीज जो चलते हैं वो ओटीटी प्लेटफॉर्म है, और एक बहुत ही न्यूडिटी या इस तरीके की वायलेंस वाली जो कंटेंट है वो दिया जा रहा है, उसी को रेगुलेट करने के लिए ये चीज़ें की जा रही हैं, तो आप इसको पढ़ लेंगे। इसके बाद हमें पेज नंबर दस पे पढ़ना है। पेज नंबर दस पे क्या है, कमिटेड टू हेल्पिंग आर्टिसन। यहाँ पे एक जो पेज नंबर दस पे, sorry, committed to helping artisans से PM unveil thirteen thousand crore scheme, Vishwakarma scheme launch किया गया है सत्रह हजार, तेरह हजार करोड़ के साथ। इसमें कुछ जो कारीगर हैं जो उनके वो एक कैटेगरी बनाई गई है और उसके तहत उसमें सपोर्ट किया जाएगा। तो इस विश्वकर्मा स्कीम को आप पढ़ लेंगे और इसमें क्या सहायता दी जाएगी, किस प्रकार की सहायता दी जाएगी, यहाँ पे पूरा डिटेल है। तो इस स्कीम को नोट डाउन कर लेंगे थोड़ा सा। इसके बाद जो हमें पढ़ना है वो पेज नंबर 12 पे है और पेज नंबर 12 पे क्या है तो शांति निकेतन। आ, आपको पता होगा रविंद्रनाथ टैगोर ने इसे बनाया था, स्थापना की थी। Find its place on UNESCO world heritage list, UNESCO के वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में इसे शामिल कर दिया गया है। तो आप इसे देख लेंगे और शांति निकेतन के बारे में थोड़ा पढ़ लेंगे। इसके बाद हमें पढ़ना है जो वो पेज नंबर एकदम से लास्ट में आता है, पेज नंबर पेज सेकंड करके साइंस टेक की बातें हैं। दोस्तों अभी तक आपने यदि इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। तो चलते हैं लास्ट न्यूज़ की ओर। Cats are hunting down India's birds, है ना। जो बिल्लियां हैं वो काफ़ी हद तक जो पक्षियों को कम करने में ये एक तरीके से ख़तरनाक साबित हो रही हैं, बहुत ज़्यादा ख़त्म कर रही हैं। जो हम मानते हैं कि ये आईयूसीएन की लिस्ट में एकदम से वल्नरेबल है या ये जो है एकदम से ख़त्म हो चुकी हैं, इसके पीछे बिल्लियों का हाथ है बहुत हद तक। और इसी पे एक रिपोर्ट है ये और इसी पे बात की गई है। तो आप एक इस तरीके से भी देख सकते हैं कि बिल्लियाँ किस प्रकार से इनको हानि पहुंचाने में या सक्षम है या क्या कारण हैं कि बिल्लियाँ इनको ज़्यादा हानि पहुंचा रही हैं। अब इस पे बात की गई है तो आप इसे देख लेंगे, ठीक है। बस आज के लिए इतना ही है, कल फिर मिलते हैं क्या और क्यों पढ़ें के साथ। धन्यवाद।